दोस्तो आज हम बात करेंगे भारत के पास सबसे सस्ते प्रोटीन सोर्स के बारे में और हाँ ये आपकी घर के रसोई के अंदर आपको हमेशा वैलबल मिलते हैं और ये इतने सस्ते हैं कि इनको कोई भी अफॉर्ड कर सकता है चाहे वो एक लोवर क्लस फैमिली का बन्दा है या एक मिडल क्लस फैमिली का बन्दा है चाहे वो एक स्टूडेंट है या एक बिगनर अगर आपका गोल एक अच्छी physics अचीब करना है तो ये आपके लिए बहुत हेल्फल होने वाले हैं तो आईए बगेर किसी देरी के सुरू करते हैं तो दोस्तो नमबर पांच पर यहां पर आता है पीनट वैसे हम इसको गरीबों का बादाम भी बोलता है पर अगर इसकी nutrition value एक बार count करने के लिए बैट जाओ तो यह किसी हीरे से कम नहीं है यह आपको 1500 रुपे परती किलो ग्राम के साथ से इंडिया की किसी भी मार्किट से मिल जाएगा इसमें आपको protein के साथ साथ healthy fats, fiber, vitamin, minerals और magnesium और iron मिलता है जो कि इसको एक complete package बनाता है nutrition का इसमें आपको वो लगबग सारी properties मिल जाएगी जो बादाम में मिलती है दोस्तों यह healthy snacks का one of the best source है और इसके लगबग एक आउंस में आपको साथ साथ से 8 ग्राम तक protein मिल जाता है यह आपकी protein की कमी को तो दूर करता ही है साथी साथ आपकी fats और fiber की कमी को भी दूर करता है तो number 4 पर यहाँ पर आता है काला चना दोस्तों यह protein का तो बहुत अच्छा स्रोथ है ही साथी साथ अगर आपको digestive issues रहता है आपका पेट अच्छी तरीके से साफ नहीं हो पाता है या आपका hemoglobin level हमेसा down रहता है या आपको amenia की सिकायत है तो भी उसके लिए यह बहुत ही फायदे मन्द है इसकी 100 gram की serving में आपको मिलता है 90 grams of protein तो इसको अपनी diet के अंदर जरूर एट कीजी नमबर तीन पर यहाँ पर आता है राजमादा, the best source of protein साथ ही साथ इसमें सभी तरह के vitamins और minerals ही पाये जाता है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि यह हर घर के अंदर आसानी सा available होता है और इसकी 100 gram की serving में आपको मिलता है 24 grams of protein तो दोस्तो नमबर दो पर यहाँ पर आता है साबुत मूँग जो कि एक highest protein source है इसकी खास्यती है कि calories में काफी ज़्यादा low होती है और nutrition values की काफी ज़्यादा high होती है दोस्तो यह protein का तो बड़ी असरोथ है ही साथ ही साथ इसके अंदर potassium, fiber और magnesium भी काफी अच्छी मातरा में पाया जाता है जो कि आपके weight loss के लिए काफी ज़्यादा healthful होता है इसकी 100 gram की serving में आपको मिलता है 24 grams of protein तो अब हम बात करेंगे number one की number one पर यहाँ पर आता है one of the best source of protein soya chunks दोस्तो अगर आप इसको protein का खजाना बोलेंगे तो सायद गलत नहीं होगा दोस्तो यह price में बेहदी सस्ता और जो इसके अंदर protein value पाये जाती है वो बजार में बिकने वाले किसी भी supplement से जादा होगी यह आपको डेट सो रुपे परती किलो ग्राम के साब से कहीं पे भी मिल जाएगा और इसकी 100 gram की serving में आपको मिलता है 52 grams of protein जिसमें सभी essential amino acid पाये जाते हैं साथ ही साथ इसमें आपको dietary fiber और iron भी काफी अच्छी मात्रा में मिल जाता है जो कि आपके पेट को भी साफ रखता है और आपके hemoglobin के स्थर को भी बढ़ाता है दोस्तों यह मेरी पहली वीडियो की उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो में किसी भी तरह की दिक्कत लगी होता है और नीचे आप comment section में comment कर सकते हैं अगली बार मैं उसको जरूर सुदारूंगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो उसको एक like कर देना और चैनल को subscribe जरूर कर लेना इससे मुझे motivation मिलेगा अगली वीडियो लाने का दोस्तो अगर आप एक healthy lifestyle follow करना चाता है या आप हमेशा life में fit रहना चाता है या आप weight loss करना चाता है तो इस चैनल को जरूर subscribe कर लेना मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा thanks for watching मिलते आपसे अगली वीडियो में